हेलो फ्रेंड्स, आपका Dharamshila Kitchen में फिर से स्वागत है। आज हम बनाएँगे रवा डोसा, जो खाने में मजा आएगा। सुपर क्रंची क्रिस्पी आपको डोसा बना के दिखाऊँगी, वो भी 10 मिनट में। बहुत जल्दी बनता है, यकीन मानिए। आप मेरा वीडियो को ध्यान से देखिएगा और अंत तक देखिएगा। आपको इसमें रात भर दिन भर फुलाने का, फॉर्मेट का जरूरत नहीं पड़ेगी, बहुत जल्दी बनता है। तो ज़्यादा बातें नहीं करते हैं, शुरू करते हैं रेसिपी। शुरू करने से पहले आप मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए कि नए नए वीडियो को नोटिफिकेशन आपको पहले मिले। तो शुरू करें रवा डोसा का रेसिपी। सबसे पहले हम चावल लेंगे। चावल को मैंने एक घंटा पहले भिगो के रखा था। आप इसमें अगर गर्म पानी डालते हैं तो और जल्दी ये फूल जाता है। ये अच्छे से फूल गया है एक घंटा में। अब इसको मिक्सर जार में डालकर हम पीस लेते हैं। अगर आपके पास चावल का आटा है तो उसे भी आप बना सकते हैं। तो सबके पास चावल का आटा नहीं रहता है, इसलिए मैं भिगो के दिखा रही हूँ। तो अब इसको पीस लेते हैं बारीक। आप देख सकते हैं मैंने बारीक पीस लिया है। अब इसमें डालते हैं दो कटोरी सूजी यानी कि रवा। तो दो कटोरी मैंने लिया है छोटे कटोरी से। इसमें थोड़ा सा पानी डालकर पीस लेंगे। अब इसको बाउल में निकाल लेते हैं। गाढ़ा ही मैंने रखा है क्योंकि इसमें दही डालना है। तो ये मैं दही डाल रही हूँ दो चम्मच। अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। फिर इसमें पानी डालेंगे। तो इसको ढक देते हैं कि अच्छे से सेट हो जाए दस मिनट के लिए। दिए हैं, अब चटनी बना लेते हैं। उसके लिए मैंने गैस पे पैन रखा है। गर्म होने के बाद हम डाले हैं सिंगदाना और लहसुन के कलियाँ और एक हरी मिर्च। थोड़ा सा डालेंगे तेल, उससे जल्दी फ्राई हो जाएगा। अब इसको अच्छे से फ्राई कर लेते हैं धीमी आंच पे। तीन से चार मिनट ज़्यादा नहीं फ्राई करना है। इसमें डालेंगे थोड़ा सा कड़ी पत्ता, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। इसका कच्चापन निकलना है, ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। गैस को अब बंद कर देते हैं। अब इसमें डालेंगे कटा हुआ नारियल थोड़ा सा। आप चाहें तो सिर्फ बादाम के भी बना सकते हैं। मेरे पास था नारियल, इसको लिए मैंने डाल दिया। नारियल से और टेस्टी लगता है। अब इसमें डाल लेते हैं। ठंडा होने के बाद ही पीसिएगा। इसमें थोड़ा सा डालेंगे नमक।
अब इसमें पानी डाल के पीस लेंगे। अभी पानी नहीं डालेंगे, लेकिन मैंने पानी बीच में डाला था, वो दिखाया नहीं आपको। ये पेस्ट हो गया है, हमारा चटनी रेडी है। अब मैंने कलछल रखा है, तड़का लगाएँगे, इसमें डालते हैं तेल। तेल गरम होने के बाद डालेंगे सरसों। जब ये तड़कने लगे, इसमें डालेंगे उड़द दाल, इसमें डालते हैं कड़ी पत्ता और थोड़ा सा लाल मिर्च का टुकड़ा। जब ये तड़कने लगे, फिर गैस को बंद कर देंगे, तब डालेंगे हींग। इसमें अब हींग डाल लेते हैं, तो तड़का लगा देते हैं। ये रेडी है चटनी हमारा। चटनी हमारा रेडी है। अब हम मसाला बनाएँगे डोसा के लिए। तो उसके लिए मैंने गैस पे कढ़ाई रखा है। इसमें डालेंगे सरसों का तेल। तेल गर्म होने के बाद डालेंगे सरसों। सरसों जब तड़कने लगे हम डालेंगे इसमें उड़द दाल और हरी मिर्च का टुकड़ा। इसमें डालेंगे थोड़ा सा चना दाल और कड़ी पत्ते। थोड़ा सा डालते हैं जीरा। इसको थोड़ा भून लेते हैं। फिर इसमें डालेंगे कटा हुआ प्याज। इसको भी थोड़ा भून लेंगे कि इसका कच्चापन निकल जाए। मैंने आलू को बॉईल पहले ही कर लिया था, उसको अच्छे से मैश कर लिया है। अब इसको डाल देते हैं। इसमें डालेंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर। और काली मिर्च और जीरा का मैंने पाउडर बनाया था, उसको भी डाल लेंगे एक चम्मच। और स्वाद अनुसार डालेंगे नमक। अब इसको मिक्स कर लेंगे। ये तैयार है, गैस को बंद कर देते हैं।
आलू का मसाला भी बना लिया, चटनी भी बना ली है। अब बैटर को देखते हैं। तो बैटर भी हमारा अच्छे से सेट हो गया है। अब इसमें कुछ मसाले हम लोग डाल लेते हैं। तो थोड़ा मिक्स कर लेती हूँ, फिर इसमें डालूँगी जीरा, आधी चम्मच का अंदाज मैंने लिया है, और कटा हुआ धनिया पत्ता, और ढेर सारा मैंने लिया है अदरक, ज़्यादा नहीं मतलब एक चम्मच का अंदाज लिया है, और हरी मिर्च और लाल मिर्च बारीक कटी हुई। अब इसको मिक्स करते हैं, इसमें पानी डालते हैं। ये वाइट पानी है, मिक्सर जार को मैंने धो के रखा था।
इसलिए वाइट है। अब इसको पानी जैसा पतला करना है, एकदम जैसा पानी रहता है। इसमें डालते हैं ढेर सारा पानी। आप देख सकते हैं मैंने पानी पानी कर दिया है इसको, पानी डालकर। ये अच्छे से बैटर हमारा रेडी हो गया है, पतला बैटर। अब इसमें डालते हैं नमक। मैंने एक चम्मच नमक डाला है, अपने स्वाद अनुसार डालिए। अब गैस पे बड़ी सी तवा रखते हैं। थोड़ी सी तवा गर्म हो जाए, फिर इसमें डालेंगे दो बूंद तेल, फिर इसको टिश्यू पेपर से या साफ कपड़े से पोंछ लेंगे। तो अच्छे से मैंने साफ कर लिया, पोंछ लिया है टिश्यू से। अब इसके ऊपर डालते हैं बैटर। तो अच्छे से डालकर फैला लेते हैं। बहुत जल्दी बनता है फ्रेंड्स डोसा। अब इसको अच्छे से घुमाकर तावा को फैला लेते हैं। अगर एक्स्ट्रा बच जाए तो आप इसको निकाल सकते हैं। अब इसको माध्यम आंच पे पकाएँगे। दो से तीन मिनट तक पकेगा, उसके बाद कलर आने लगेगा, फिर हम डालेंगे तेल। तो तेल को भी धीरे धीरे आप चाहे तो ब्रश की मदद से भी डाल सकते हैं। मैं छलनी से ही डाल रही हूँ घुमा घुमा कर। अब यहाँ पर आप मीडियम फ्लेम पर पका सकते हैं, क्योंकि अच्छे से ये कुक हो गया है। अब से इसका कलर आना है। तो इसको मीडियम फ्लेम पे आप देख सकते हैं मैंने पका लिया है, ये अच्छे से कलर आ गया है, रेड रेड दिख रहा है, मतलब हमारा डोसा बहुत क्रंची है और साइड साइड से भी छोड़ दिया है। अब इसके ऊपर डालते हैं मसाले जो आलू के मैंने बनाया था। इसको अच्छे से फैला लेते हैं। फिर इसके ऊपर डालते हैं प्याज। थोड़ा सा मैंने डाला है बारीक कटी हुई प्याज। अब इसको फोल्ड कर लेंगे। वाह, कितना अच्छा कलर आया है ना, बहुत टेस्टी लगता है खाने में फ्रेंड्स। अब इसको प्लेट में निकाल लेते हैं, चटनी के साथ सर्व करते हैं। रेडी है हमारा क्रंची रवा डोसा। मैंने तो बना लिया है सुपर क्रंची डोसा। आप देख सकते हैं कितना कम समय लगा है। तो आप भी बनाइए अपने फैमिली और बच्चे के साथ एंजॉय कीजिए। अगर आप बैचलर हैं तो आपके लिए भी अच्छा है। कितना कम समय लगता है, दस मिनट में मात्र मैंने बनाया है ये रवा डोसा और बहुत क्रंची लगता है खाने में। यकीन मानिए आपको बहुत मजा आने वाला है। आपको डोसा खा के इस तरीके से बनाएँगे तो, तो मैं आपको थोड़ा सा तोड़ के दिखाती हूँ कितना क्रंची हमारा डोसा बना है। तो खाइए, खुश रहिए, मस्त रहिए। फिर मिलते हैं नए रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।